हाय हेलो एवरीवन, इस वीडियो के अंदर हम main provisions of Sarbanes Oxley act 2002 को देखेंगे और इसी से हमें समझ आ जाएगा कि किस तरीके से कॉर्पोरेट गवर्नेंस फ्रेमवर्क को फॉलो किया जाता है यूएसए के अंदर या किस तरीके से कॉर्पोरेट गवर्नेंस फ्रेमवर्क्स आए यूएसए के अंदर। तो बेसिकली sarbanes Oxley act जो है यूएसए का एक्ट है और हम ये क्यों पढ़ते हैं क्योंकि हमें इससे समझ आता है कि किस तरीके से उस कंट्री के अंदर कॉर्पोरेट गवर्नेंस फ्रेमवर्क लेके आए गए और उनको फॉलो करते हुए कैसे हम अपनी कंट्री के अंदर भी कॉर्पोरेट गवर्नेंस के प्रोविजंस को मैंडेटरी करते गए। तो इसलिए हमें ये एक्ट पढ़ना जरूरी होता है। Sarbanes Oxley act 2002 के अंदर आया था। कौन से ईयर में आया था? 2002 में आया था। इसके बाद भी कहीं एक्ट आए, लेकिन अभी हमें sarbanes Oxley act को समझना है। उससे पहले हम थोड़े से और प्रोविजन समझ लेते हैं, थोड़ी सी और बातें समझ लेते हैं कि किस तरीके से कॉर्पोरेट गवर्नेंस फ्रेमवर्क किया जाता है या किस तरीके से कॉर्पोरेट गवर्नेंस फ्रेमवर्क होता है यूएसए के अंदर। तो जो यूएसए की कंपनीज होती हैं उनके ऊपर भी काफ़ी सारे लॉज जो होते हैं, लीगल रेजीम्स जो होती हैं वो एप्लीकेबल रहती है कॉर्पोरेट गवर्नेंस के रिगार्डिंग, जैसे हमने इंडिया के अंदर कर रखी है। ठीक है, these consist of state law and federal statutory rules. तो यहाँ पे हमें पता है कि स्टेट लॉज और मतलब दो गवर्नमेंट रहती हैं, एक स्टेट लेवल पे और एक सेंट्रल लेवल पे, फेडरल लेवल पे जिसको हम बोलते हैं। तो दोनों ही लॉज जो है उस कंपनी के ऊपर एप्लीकेबल रहते हैं। और बाकी जितनी गवर्नमेंट एजेंसीज होती हैं, जैसे कि यूएस सिक्योरिटी एक्सचेंज के अंदर जो बनी या सेल्फ रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशंस हो गई, जैसे आपके स्टॉक एक्सचेंज हो गए, ये भी अपने अपने कुछ रूल्स इंपोज करते रहते हैं उन कंपनीज के ऊपर ताकि कॉर्पोरेट गवर्नेंस और बेटर तरीके से हो जाए। स्टॉक एक्सचेंज, वो वाले स्टॉक एक्सचेंज जिस भी जिस भी एक्सचेंज के ऊपर जाके आप लिस्ट हो रहे हो, वो स्टॉक एक्सचेंज आपके ऊपर अपने रूल्स भी अप्लाई कर देता है जब आप लिस्ट होते हो। तो प्राइमरीली देखा जाए तो जो हमें रूल्स एंड रेगुलेशन मिलते हैं वो सिक्योरिटी एक्ट 1933 और सिक्योरिटी एक्सचेंज एक्ट 1934 के थ्रू मिलते हैं यूएसए के अंदर। और इसके अलावा भी बहुत सारे अदर रेगुलेशंस है, जैसे कि कौन सा sarbanes Oxley act, जिसको हमने डिटेल में पढ़ना है, इसके हम मेन प्रोविजंस पढ़ेंगे, पूरे एक्ट को नहीं पढ़ेंगे। Dodd Frank Wall Street Reform and Consumer Protection Act 2010, ये सब के सब क्या करते हैं, प्रोवाइड करते हैं corporate governance framework in USA. फिर इसके अलावा जो हमारे मेजर स्टॉक एक्सचेंज है यूएसए के, जैसे कि एनवाईएसई, नैस्डैक, जितने भी है, ये भी अपने अपने रूल्स देते हैं कॉर्पोरेट गवर्नेंस के रिगार्डिंग उन कंपनीज को जो भी इन, इनके ऊपर लिस्ट होती है। तो जो US securities and exchange commission बनाई गई इसी एक्ट के चलते, जो हमने सिक्योरिटीज एक्ट और सिक्योरिटी एक्सचेंज एक्ट पढ़ा, तो जिस जैसे जिस तरीके से इंडिया के अंदर सेबी होती है, security exchange board of India होता है, इसी तरीके से अमेरिका में क्या होता है, US security and exchange commission होती है। इसका एम क्या रहता है, ये जो यूएस सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन बनाई गई है कि इन्वेस्टर्स को प्रोटेक्ट किया जाए, जितने भी उनकी कंट्री के अंदर इन्वेस्टर्स है या बाहर से भी आके जो इन्वेस्ट कर रहे हैं, fair and orderly and efficient market को डेवलप किया जाए और कैपिटल फॉर्मेशन की तरफ बढ़ा जाए। इसके अलावा एसईसी जो है वो ओवरसी करता है जितने भी की पार्टिसिपेंट्स हैं सिक्योरिटी वर्ल्ड के अंदर, जैसे कि आपका security exchange, security broker, dealers, investment adviser, mutual funds, इन सबको ओवरसी करता है, जैसे यहाँ पे इंडिया के अंदर सेबी काम करता है। SEC concerned primarily with promoting the disclosure of important market related information, maintaining fair dealing and protecting against fraud. तो यही मेन काम रहता है एसईसी का कि वो क्या करता है कि आप जितनी भी कंपनीज है, जितने भी पार्टिसिपेंट है, वो क्या करें, अपनी मार्केट रिलेटेड इंफॉर्मेशन को डिस्क्लोज करें, फेयर डीलिंग करें और जितने भी लोग हैं उनको फ्रॉड से बचाया जाए मार्केट के अंदर। ये काम रहता है एसईसी का। <clears throat> अब sarbanes Oxley act की बात की जाए तो 2002 के अंदर The United State Congress pass the Sarbanes Oxley Act pass किया गया, क्योंकि वहाँ की पार्लियामेंट को यही बोलते हैं, कांग्रेस बोलते हैं, to protect shareholders and general public from accounting errors and fraudulent practices in enterprise, कि उनको बचाया जा सके, क्योंकि उस वक्त बहुत सारे फ्रॉड हुए थे उस कंट्री के अंदर, बहुत बड़े बड़े फ्रॉड्स हुए थे, जैसे एनरॉन का, वर्ल्ड कॉम का, टाइको का। तो इसलिए इन सबको देखते हुए फिर ये एक्ट पास किया गया ताकि जो लोग हैं उनको अकाउंटिंग एरर और फ्रॉडलेंट प्रैक्टिसेस से रोका जा सके और एक्यूरेसी बढ़ाई जा सके कॉर्पोरेट डिस्क्लोजर की, कि जो चीज़ वो डिस्क्लोज कर रहे हैं और वो सही भी कर रहे हैं, एक्यूरेटली भी डिस्क्लोज कर रहे हैं। तो जो कांग्रेसमैन थे पॉल सार्बन्स और माइकल ऑक्सले, उन्होंने इस एक्ट को ड्राफ्ट किया था, वही कॉर्पोरेट गवर्नेंस एंड अकाउंटेबिलिटी को इंप्रूव करने के लिए। तो इसके अंदर काफ़ी सारी चीज़ें गई दी गई, डेडलाइन दी गई कंप्लायंस के रिगार्डिंग, पब्लिशर्स रूल्स और रिक्वायरमेंट दिए गए और बहुत सारे रिफॉर्म्स लेके आए गए जिसके थ्रू कॉर्पोरेट रिस्पॉन्सिबिलिटी को बढ़ाया गया, फाइनेंशियल डिस्क्लोजर्स को बढ़ाया गया और कॉर्पोरेट जो कॉर्पोरेट एंड अकाउंटिंग फ्रॉड होते हैं उनको रोकने की बात की गई। और एक अथॉरिटी बनाई गई जिसका नाम रखा गया public company accounting oversight board. क्या नाम रखा गया? Public company accounting oversight board, जिसको इन शॉर्ट आप पी सी ए ओ बी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? P C A O B. ये क्या करती है, जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं ऑडिटिंग प्रोफेशन की उनको देखभाल करती है कि भाई ये ठीक से कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, तो उन सब का काम पी सी ओ ए बी करती है, जैसे इंडिया के, के अंदर एन एफ आर ए करती है। The act become effective since 2006 और 2006 से एक्ट इफेक्टिव के अंदर आता है। जितनी भी पब्लिकली ट्रेडेड कंपनीज है उनके ऊपर अप्लाई हो जाता है और इसके अलावा कुछ प्रोविजन जो है वो प्राइवेटली हेल्ड कंपनीज के ऊपर भी अप्लाई होते हैं। तो इंपॉर्टेंट सेक्शंस अगर हम इसके देखें तो एस ओ एक्स का सेक्शन 302 इंपॉर्टेंट है, 401 इंपॉर्टेंट है, 404 इंपॉर्टेंट है, 409, 802, 806, 902 और 906, ये जो है ये इंपॉर्टेंट सेक्शन है। तो 302 ने किस बारे में बात की? C S R, sorry corporate responsibility for financial report के बारे में बात की। इन्होंने क्या बोला सेक्शन 302 के अंदर कि सीईओ और जो सीएफओ हैं वो सभी फाइनेंशियल रिपोर्ट्स को क्या करेंगे, रिव्यू करेंगे, मस्ट रिव्यू, उनको करना ही पड़ेगा। फाइनेंशियल रिपोर्ट के अंदर कोई भी मिसरिप्रेजेंटेशन नहीं होनी चाहिए, इन्फॉर्मेशन जो है फाइनेंशियल रिपोर्ट्स के अंदर फेयरली रिप्रेजेंटेड होनी चाहिए, प्रेजेंटेड होनी चाहिए। तो सीईओ और सीएफओ का पहला रोल बताया गया, फाइनेंशियल रिपोर्ट्स के अंदर कोई भी मिसरिप्रेजेंटेशन नहीं होनी चाहिए और फेयरली प्रेजेंटेड होनी चाहिए। फिर तीन रोल सीईओ और सीएफओ के ही बताए कि वो इंटरनल अकाउंटिंग कंट्रोल को के लिए रिस्पॉन्सिबल रहेंगे, अगर कोई डिफिशियंसीज होती है इंटरनल अकाउंटिंग कंट्रोल के अंदर तो उसको वो रिपोर्ट करेंगे और सीईओ और सीएफओ इंडिकेट करेंगे अगर कोई मटेरियल चेंज होते हैं इंटरनल अकाउंटिंग कंट्रोल के अंदर। तो सेक्शन 302 के अंदर ये मेजरली चीज़ बताई गई corporate responsibility for financial report के रिगार्डिंग। देन सेक्शन 401 के अंदर डिस्क्लोजर इन पीरियोडिक रिपोर्ट के बारे में बात की गई। जो पीरियोडिक रिपोर्ट होती है, जितनी भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स होती हैं या उनकी जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो क्या होनी चाहिए, एक्यूरेट होनी चाहिए और इस मैनर के अंदर होनी चाहिए कि वो इनकरेक्ट स्टेटमेंट अपने अंदर ना कंटेन करती हो। ठीक है, such financial statement should also include material off balance sheet liabilities. अगर कोई ऑफ बैलेंस शीट जो कि बैलेंस शीट में नहीं दिख रही, वो भी अगर ऐसी कोई लाइबिलिटीज हैं या ऑब्लिगेशंस हैं, ट्रांजेक्शन्स हैं, वो भी इस फाइनेंशियल स्टेटमेंट के अंदर होनी चाहिए ताकि लोगों तक सारी पिक्चर क्लियर रहे, डिस्क्लोजर्स होते रहें। देन मैनेजमेंट की ड्यूटी बताई गई for of assessment of internal control. तो इसके अंदर क्या बताया गया, जितने भी फाइनेंशियल रिपोर्ट्स हैं उनके अंदर क्या होना चाहिए, इंटरनल कंट्रोल रिपोर्ट होनी चाहिए। क्या होना चाहिए, इंटरनल कंट्रोल रिपोर्ट होनी चाहिए, जो कि क्या स्टेट करेगी कि जो मैनेजमेंट है वो रिस्पॉन्सिबल है एडुकेट इंटरनल कंट्रोल स्ट्रक्चर के लिए एडुकेट इंटरनल कंट्रोल स्ट्रक्चर के लिए, और साथ ही साथ मैनेजमेंट के थ्रू असेसमेंट कर लिया गया है किस चीज़ का, इफेक्टिवनेस ऑफ कंट्रोल स्ट्रक्चर। ये जो इंटरनल कंट्रोल स्ट्रक्चर है ये इफेक्टिव है, इसका असेसमेंट कर लिया है मैनेजमेंट ने, और अगर कोई शॉर्ट कमिंग्स है तो उसको रिपोर्ट भी कर दिया है। इसके अलावा एक तो आपने ये मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी डाल दी, साथ में ये बोला कि एक रजिस्टर एक्सटर्नल ऑडिटर जो होगा वो भी अटेस्ट करेगा एक्यूरेसी की अपनी रिपोर्ट की, भाई जो कंपनी असर्शन कर रही है ना कि सारी चीज़ें इसके अंदर ठीक है, वो सही बोल रही है, वो सब प्लेस के अंदर है, ऑपरेशनल एंड इफेक्टिव है, तो डबल चेक हो जाएंगी चीज़ें। Then real time issuer disclosure की बात की, बहुत सिंपल सी बात है कि कंपनी को सारी चीज़ें जो डिस्क्लोज करनी है रियल टाइम बेसिस पे करनी है, डिले नहीं करना। अगर अभी कोई चीज़ हुई तो उसको डिस्क्लोज करो, विद इन सेकेंड्स उसको डिस्क्लोज करो। देन क्रिमिनल पेनल्टीज की बात की गई कि अगर आप कोई अल्ट्रेशन करते हो किसी डॉक्यूमेंट के अंदर जिसके रिगार्डिंग कोई legal investigation, audit, bankruptcy proceeding चल रही है तो उसके लिए पेनल्टीज की बात की गई। सेक्शन 806 के अंदर विसल ब्लोअर पॉलिसी प्रोटेक्शन की बात की गई, जिसको हम डिटेल में अलग से भी पढ़ते हैं कि क्या बात बोली थी sarbanes Oxley act के अंदर विसल ब्लोअर प्रोटेक्शन के लिए कि इनके लिए अलग से मतलब इनको निकाला नहीं जाएगा, अगर कोई इनको निकालता है तो उसके ऊपर क्या पेनल्टीज हैं, इनको वापस से रीहायर किया जाएगा, तो उस तरीके की जो प्रोटेक्शन है वो सारी इसके अंदर बात की गई। सेक्शन 902 के अंदर attempt and conspiracies to commit fraud and offences के बारे में बात की गई। अगर कोई व्यक्ति, अगर कोई व्यक्ति इस तरीके की चीज़ करता है कि करप्टली अल्टर करता है, डिस्ट्रॉय करता है, म्यूटिलेट करता है या कंसील करता है किसी डॉक्यूमेंट को इस इंटेंट से to impair the objective objects integrity and availability for use of an official proceeding, तो फिर उस व्यक्ति को क्राइम माना जाएगा और उसके हिसाब से उसको सजा मिलेगी। और सेक्शन 906 ने बोला corporate responsibility for financial report, ये वही फर्स्ट जो 302 में बोलता वही सेम चीज़ है, लेकिन इसके अंदर क्या बोला कि क्रिमिनल पेनल्टी की बात की गई कि अगर कोई सर्टिफाई कर देता है मिसलीड या फ्रॉडलेंट फाइनेंशियल रिपोर्ट को, तो अगर ये एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी डाली गई कि जो भी रिपोर्ट को सर्टिफाई कर रहा है उसको अच्छे से उसको देखना है। तो अगर कोई मिसलीडिंग या फ्रॉडलेंट फाइनेंशियल रिपोर्ट को सर्टिफाई कर देता है तो सेक्शन 906 के अंदर एसओएक्स के पेनल्टीज लगाई जाएंगी जो कि 5 मिलियंस तक हो सकती है, 5 मिलियन डॉलर तक हो सकती है और 20 साल तक की जेल भी हो सकती है। तो बहुत सोच समझ के इसको आपको सर्टिफाई करना होगा। तो ये हमारी मेजर चीज़ें हैं जो sarbanes Oxley act के अंदर दी गई है, जिससे कि I think आपको एक ओवरव्यू मिल गया होगी sarbanes Oxley act क्या है और इसके मेन प्रोविजंस कौन से हैं जो कि आपको अपने ध्यान में रखने हैं या याद करने हैं अगर आपके एग्जाम में आ रहे हैं तो। So thank you so much for watching this video. I hope आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।